And welcome you all to beat the street. आज फिर आपके लिए एक और यूनिक कंपनी लेकर आए हैं और आपको बता दूं कि काफ़ी टाइम से एक नए सेक्टर की हम पहचान कर रहे थे और उसमें हमें मिला एक रियल एस्टेट सेक्टर और उसकी एक सबसे बड़ी कंपनी का आज हम एनालिसिस करने वाले हैं। रियल एस्टेट सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड का आज हम एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ बताएंगे कंपनी का बिजनेस ओवरव्यू, कंपनी अभी क्या प्लान कर रही है, कंपनी का मैनेजमेंट क्या बोल रहा है, एनुअल रिपोर्ट में क्या लिखा गया है और साथ ही साथ कंपनी का कुछ फाइनेंसेस और साथ ही साथ कंपनी के चार्ट का भी एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो थोड़ी बड़ी होने वाली है, वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा चीज़ों को समझने के लिए कि किस तरीके की चीज़ें चल रही है। गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड जीपीएल और गोदरेज प्रॉपर्टी की अगर आपको मैं बात बताऊं तो काफ़ी जानी पहचानी कंपनी है। 1897 से इंडिया का एक सक्सेसफुल कॉन्ग्लोमरेट है। कॉन्ग्लोमरेट मतलब होता है कि जिसमें बहुत सारे अलग अलग काम होते हैं। तो गोदरेज कंज्यूमर है, उसी तरह गोदरेज की और कई प्रॉपर्टीज़ हैं, तो वहाँ पर से कहीं ना कहीं कॉन्ग्लोमरेट बन के और एक बहुत ही सक्सेसफुल कॉन्ग्लोमरेट निकल के आता है जिस जिनका मैनेजमेंट काफ़ी तगड़ा होता है। गोदरेज की हमेशा पहचान रही है कि उनका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा होता है, उनका जो कंपनी का जो एनवायरनमेंट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। और गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड में रियल एस्टेट सेक्टर के होने के बावजूद काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट कंपनी ने क्रिएट किया है और इसके चलते कंपनी को कई अवार्ड्स भी मिले हैं। अगर हम बात करते हैं कंपनी के बिजनेस की, तो कंपनी का बिजनेस सिंपल है कि कंपनी डेवलपमेंट का काम करती है और साथ ही साथ सेलिंग का काम करती है। तो अगर हम अभी कंपनी का करंट सेलेबल एरिया बताएं तो company total eight major cities में काम करती है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो कंपनी का काम है वो है पुणे और एमएमआर मतलब मुंबई मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन और बेंगलोर, दिल्ली एनसीआर और बाकी और चार सिटीज़ है जिनमें कंपनी काम करती है। सबसे मेजर जो काम है कंपनी का वो पुणे से 27% है, एमएमआर जो कि मुंबई का एक रीजन है वहाँ से 21%, बेंगलोर में 17% और दिल्ली एनसीआर में ट्वेल्व फिफ्टीन परसेंट के लमसम निकल के आता है। अगर हम कंपनी की प्रॉपर्टी एडिशन की बात करें तो कंपनी के प्रॉपर्टी एडिशन में अगर हम देख सकते हैं कि कंपनी ने एक प्रॉपर्टी एडिशन में पूरे साल में पिछले दस सालों में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा बूस्ट दिया है और साथ ही साथ एज़ कंपेयर टू अदर पूरी इंडस्ट्री के कंपैरिजन में कंपनी ने काफ़ी ग्रोथ देखी है। अगर हम पूरे रियल एस्टेट सेक्टर की बात करें तो जब से डीमोनेटाइजेशन और साथ ही साथ रेरा आया है तब से यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत ही सेटबैक कंपनी को देखने को मिल रहा था, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई जिसके चलते पूरा रियल एस्टेट सेक्टर टूटा हुआ था। बट अगर हम बात करते हैं कंपनी के ओवरव्यू की, तो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ ने उस चीज़ को निकल के सामने आए हैं और एक साथ ही साथ एक डेवलप्ड जो डेवलप कंपनी होती है, मतलब कि जो जिसको थोड़ा स्टेबल कंपनी होती है और जिसके पास ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइज्ड काम होता है, मतलब कि गोदरेज प्रॉपर्टी जैसे आज लिस्टेड कंपनी है, साथ ही साथ इनके पास एक ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करती है। रियल एस्टेट में ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर बहुत बड़ा चंक रखता है रियल एस्टेट सेक्टर में। बट गोदरेज प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो ये ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करती है और रेरा और डीमोनेटाइजेशन जीएसटी आने के बाद ऐसे डेवलपर्स जो कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं उनको काफ़ी फ़ायदा मिला, क्योंकि उनकी जो चीज़ें होती है थोड़ी ट्रांसपेरेंट होती है एज़ कंपेयर टू अदर। तो यहाँ पर रियल एस्टेट सेक्टर में जो डेवलप्ड है, जो यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो निकल के आती है, वो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के लिए काफ़ी बेनिफिटेड है। और रेरा के आने के कारण गोदरेज प्रॉपर्टीज और जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल कंपनी निकल के आती है, क्योंकि अब जो चीज़ें हैं वो कंसोलिडेट हो चुकी है, एक बॉटम बन चुका है सारी कंपनीज में, और यहाँ से अब ग्रोथ आपको अच्छी आती हुई देखने को मिलेगी। तो प्रॉपर्टी एडिशन की बात कर लूँ तो अगर हम बात करें पिछले पिछले पूरे डिकेड में फाइनेंशियल ईयर पाँच पिछले पाँच सालों में अगर हम बात करें तो 10 मिलियन स्क्वायर फीट का एवरेज एडिशन कंपनी ने किया है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी को एक यूनिक बनाती है। इसके अलावा कंपनी ने 76 मिलियन स्क्वायर फीट के अक्रॉस प्रोजेक्ट दिए हैं financial 18 with an average of 20 square feet every year यहाँ पर कंपनी ने परफॉर्मेंस दी है। और फाइनेंशियल एटीन एटीन की अगर हम बात करें तो करीबन 35 प्रोजेक्ट्स कंपनी ने ऐड किए हैं पोर्टफोलियो में। और लगातार इस इस क्वार्टर की अगर हम लास्ट लास्ट ईयर की बात करें जो कि कोविड होने के बावजूद कंपनी ने हाईएस्ट एवर बुकिंग अपने फाइनेंशियल में ली है। तो आप देख सकते हैं कि बुकिंग और लॉन्चिंग लगातार चल रही है और उसके चलते जो कंपनी है गोदरेज प्रॉपर्टी वो यहाँ पर कहीं ना कहीं बिल्कुल निखर के सामने आएगी। कमर्शियल पोर्टफोलियो की बात करें तो इनका जो कोर फोकस है कंपनी का कि जो ओल्डर कमर्शियल प्रोजेक्ट थे इनके, वो यहाँ पर इनका कोर फोकस है कि उसको मोनेटाइज किया जाए। इसके अलावा कुछ नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं उन्हें Godrej BKC and Godrej Genesis through, तो वहाँ से भी एक बहुत बड़ा चंक कंपनी यहाँ से निकाल रही है। तो कमर्शियल पोर्टफोलियो में क्या होता है कि जो बिजनेस करने बिजनेस के जो यूनिट्स होते हैं उन्हें कंपनी बेचती है। It sold 56% outstanding inventory of BKC and 27% of uh, Genesis. It will still have significant inventory in Chandigarh project और गोदरेज इटर्निया। तो आप देख सकते हैं कि इनका जो प्रोजेक्ट्स हैं वो यहाँ पर इन्होंने बीकेसी वीकेसी वाले तो सारे प्रोजेक्ट लगभग बेचते जा रहे हैं और अब इनकी जो इन्वेंट्री है थोड़ी थोड़ी कम होती जा रही है, बट लगातार इन्होंने अभी भी बहुत बड़ा एडिशन किया है। अगर हम मुंबई के मुंबई के अगर एरिया में बात करें तो इन्होंने एक बहुत बड़ा चंक खरीदा है, वहाँ से अब धीरे धीरे वापस इन्वेंट्री बढ़ रही है, लॉन्चेस बढ़ रहे हैं, मार्केट शेयर लगातार इनका इनका जो अगर हम एमडी और सीईओ का जो इनका जो स्टेटमेंट देखें तो इनका फोकस है मार्केट शेयर बढ़ाने में और साथ ही साथ एक क्वालिटेटिव और इनका जो एक एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गोदरेज प्रॉपर्टीज़ की वो है कि ये सारा काम कैश में करते हैं, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है ब्लैक कैश का। जो ब्लैक ब्लैक करेंसी होती है ना उसका यूज़ किया जाता था तो रियल एस्टेट में, तो गोदरेज प्रॉपर्टी ने उसे पूरे इरेडिकेट करने के लिए, उस चीज़ को हटाने के लिए यहाँ पर जो सारा काम है उसको पूरी तरीके से चेक में कर दिया है कि हम केवल चेक में ही पैसा लेते हैं। मार्केट शेयर की बात करें तो इनका जो करंटली फोकस है वो पूरा मार्केट शेयर को ग्रैब करने में। सिग्निफिकेंटली रियल एस्टेट मार्केट में एनसीआर में इनका दो परसेंट से सात सेवन पॉइंट सेवन परसेंट हो गया फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन तक। इसके अलावा बेंगलोर में जीरो पॉइंट एट परसेंट से फाइव परसेंट हो चुका है और पुणे में वन परसेंट से फोर पॉइंट थ्री परसेंट हो चुका है। एम एम आर में एम एम आर में अगर हम बात करें तो पॉइंट नाइन से वन पॉइंट फोर परसेंट है। वहाँ पे एम एम आर में थोड़ा सा कंपेरेटिवली लो है क्योंकि यार वहाँ पे एक तो प्रॉपर्टीज़ महंगी है और साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुंबई के लोकल स्टेट वाइज में भी बहुत सारी चीज़ें परेशानियाँ है। तो अगर हम बात करें ओवर द ईयर्स तो यहाँ पर काफ़ी तगड़ी ग्रोथ दी है। आप देख सकते हैं हर क्षेत्र में उन्होंने बहुत अच्छी ग्रोथ कंपनी ने दी है। लैंड होल्डिंग की बात करें तो लगातार कंपनीज पे यहाँ पे अच्छी बिडिंग में यहाँ पे कंपनी खरीदती है। और एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है कि कंपनी की लो फंडिंग कॉस्ट है। कंपनी का मैनेजमेंट इतना तगड़ा है, कंपनी का जो डेवलपमेंट हुआ है ओवर द ईयर्स, वहाँ से उनको जो फंडिंग की कॉस्ट होती है वो सबसे कम, पूरी इंडस्ट्री में सबसे कम 7.3% पे। तो इससे कारण क्या होता है, इनका जो पीएनएल होता है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। रियल एस्टेट कंपनीज का सबसे बड़ा पेन क्या होता है कि काफ़ी कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, और अगर बीच में डेवलपमेंट रुक जाए तो वहाँ से बहुत सारा आपको खर्चा करना पड़ता है, आपका पीएनएल बहुत इंपैक्ट होता है, क्योंकि इंटरेस्ट कॉस्ट तो लगती रहती है, बट आपकी अगर कंपनी जो आपका जो सेल होना चाहिए, अगर वो सेल नहीं होगा तो आपको लॉस होंगे, क्योंकि इंटरेस्ट तो लगता रहेगा और इंटरेस्ट जब तक लगता रहेगा आपके प्रॉफिट्स कम आएंगे। तो लो फंडिंग कॉस्ट होने के कारण क्या होता है कि इनको फ़ायदा मिल जाता है 7.3% इंटरेस्ट रेट का, जो कि हमारे अगर हम बात करते हैं होम लोन के लमसम की इंटरेस्ट रेट पे इनको, क्योंकि इनकी जो गुडविल है, इनकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और ओवरऑल पूरे अगर हम ग्रुप की बात करें तो वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग निकल के आती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी को बेनिफिट करती हुई नजर आती है। अब आ जाते हैं कंपनी की एनुअल रिपोर्ट पे। 2021 की एनुअल रिपोर्ट में चेयरमैन ने जो मैसेज दिया है, पिरोजशा गोदरेज जो कंपनी के चेयरमैन है, उन्होंने साफ साफ यहाँ पे बताया है कि कंपनी के चार डिफरेंट एरिया में कंपनी को नंबर वन रैंकिंग मिली है। आप देख सकते हैं कि कंपनी ने सबसे ज़्यादा सेल्स अचीव की है, इंडिया का लार्जेस्ट डेवलपर है कंपनी बाई वैल्यू और बाई सेल्स। इसके अलावा कंपनी को रियल एस्टेट सस्टेनेबिलिटी बेंचमार्क में नंबर वन रैंकिंग मिली है और ग्लोबल लीडरशिप में भी यहाँ पर नंबर वन रैंकिंग मिली है। अ, अगर हम बात करें दस हज़ार, दस हज़ार जो कंपनी का जो नेट प्रमोटर स्कोर है, उसमें भी कंपनी ने ट्रैक टू रियलिटी और एग्जिस्टिव स्टडी की गई थी, उसमें कंपनी का यहाँ पर बहुत ही बड़ा, अगर रियलिटी, रियलिटी सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे सबसे अच्छी ग्रोथ कंपनी ने दी है। और क्यूआईपी जो कंपनी का है वो नंबर वन है रियल एस्टेट पूरे डेवलपमेंट मार्केट में, रीट के मार्केट में जो सबसे ज़्यादा कंपनी ने पैसा उठाया है। तो यहाँ पर हर फैक्टर में कंपनी ने एक अच्छी ग्रोथ दी है। तो ये चार फैक्टर बताए उन्होंने। तो जनरली लोग इसमें काफ़ी अपनी कंपनी के बारे में अच्छा बताते हैं और वो इन्होंने भी बताया ये इसमें कुछ खास बात नहीं है, बट इन्होंने बताया कि 9345 होम हमने बेचे हैं, जो कि करीबन होता है कि 25 होम हमने प्रतिदिन गोदरेज प्रॉपर्टीज़ ने बेचे हैं, even after the Covid, Covid के चैलेंजेस होने के बावजूद। और ये यहाँ पे अगर हम बात करें ग्रोथ की तो 46% ग्रोथ कंपनी ने फाइनेंशियल ईयर 2021 में दी है। 4500 करोड़ रुपए का लॉन्चिंग यहाँ पर की गई थी इक्कीस सौ पचहत्तर की, बट सेल्स की है 4550 करोड़ की। तो अनसोल्ड इन्वेंट्री थी वो कंपनी ने यहाँ पे लगातार निकलती जा रही है। और अब यहाँ पे देखना होगा कि किस तरीके से कंपनी आगे अपने वाले फॉर्च्यून में किस तरह से ग्रोथ करती हुई नजर आती है। एनपीएस है जो तो नेट प्रमोटर स्कोर होता है, वहाँ से 26% का इंप्रूव से बढ़कर 59% हो चुका है। काफ़ी बड़ी ग्रोथ यहाँ पर कंपनी ने नेट प्रमोटर स्कोर में दी है। नेट प्रमोटर स्कोर ज़्यादा कुछ खास बात नहीं होती है, आपके लोग आपसे कितने प्रमोटर से कितने सेटिस्फाई हैं, वो चीज़ें यहाँ पर ये एक स्कोर के थ्रू निकाली जाती है। इसके अलावा कंपनी का क्यूआईपी 3750 करोड़ का था, जो कि पूरी रियल एस्टेट इंडस्ट्री में सबसे अच्छा और हाईएस्ट माना जाता है। अगर management discussion and analysis MDA जो कंपनी एनुअल रिपोर्ट में देती है, अगर उसकी बात करें तो रियल एस्टेट सेक्टर की किसी भी कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि उनका एक कोरिलेशन सीधा सीधा होता है GDP is proportionate to real estate development. तो रियल एस्टेट तभी डेवलप होगा जब जीडीपी में ग्रोथ होगी। और अगर हम इंडिया के जीडीपी की ग्रोथ की बात करें तो पिछले साल में जो कि कोविड के कारण बहुत ही यहाँ पर कम था, बट रियल एस्टेट में लगातार अब यहाँ पर जीडीपी के जो प्रोजेक्शन है वो India as a growing nation यहाँ पर ईज ऑफ बिजनेस होता जा रहा है। दूसरी चीज़ें हैं कि यहाँ पर ना रेजिडेंशियल में काफ़ी स्कोप है और उसके चलते जो जीडीपी है वो यहाँ पे मानी जा रही है जो छः से सात percent of the GDP is from come from real estate sector, वो यहाँ पे बढ़ के दो हज़ार पच्चीस तक जो है वो तेरह परसेंट हो जाएगा। तेरह परसेंट मतलब कि करीबन डबल, और डबल होने के साथ साथ यहाँ का जो पूरा मार्केट है वो माना जा रहा है कि दो हज़ार तीस तक, करीबन दो हज़ार तीस तक यहाँ पे वन ट्रिलियन का मार्केट माना जा रहा है कि इंडिया में यहाँ पर डेवलप हो सकता है। तो आप देखिए कि कितना पोटेंशियल है और यहाँ से कितनी ग्रोथ है, क्योंकि करीबन करीबन डबल तो आ, माना जा रहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक हो जाएगा और उसके बाद जो ग्रोथ है वो दो हज़ार तीस तक भी देखेंगे तो उनका मानना है कि एक पूरा जो इंडस्ट्री है वो जो पिछले दो हज़ार चौदह से अगर हम बात करें दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बीस तक जो पूरी इंडस्ट्री है उसने कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न नहीं दिया है। बट अगर हम बात करें दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार बीस से दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो लगातार सेल्स भी बढ़ रही है, प्रोजेक्शन और ग्रोथ भी दिख रहा है इस पूरे सेक्टर में, और साथ ही साथ यहाँ से आगे आने वाले समय का जो प्रोजेक्शन है वो भी काफ़ी तगड़ा है, क्योंकि जीडीपी बढ़ने की बात चल रही है, जीडीपी डबल डिजिट की बात चल रही है। साथ ही साथ हम बोल रहे हैं कि रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन है जो कि इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट यहाँ पर है जो जॉब प्रोड्यूसर है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी ग्रोथ कर सकता है, क्योंकि जो प्रोजेक्शन है जीडीपी के वो भी इंडिया के फेवर में आते हैं। और अब यहाँ पर जो ग्रोथ है, ईज ऑफ बिजनेस है, पीएलआई स्कीम्स है, साथ ही साथ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बाद से यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम आत्मनिर्भर भारत के बाद बना है, जो कहीं ना कहीं कंपनीज इस तरह की कंपनीज को, क्योंकि उनका मानना है कि दस मिलियन से ज़्यादा लोग हर साल अर्बनाइजेशन में, मतलब कि अर्बन एरिया में आते हैं, एक करोड़ से ज़्यादा लोग, और जब तक ये होता रहेगा तब तक ग्रोथ होगी। और साथ ही साथ अब इनका जो टीयर टू सिटी पे भी काफ़ी फोकस है, इक्कीस परसेंट का मार्केट शेयर वहाँ से निकल के आता है, जैसे अहमदाबाद हो गया, चंडीगढ़ हो गया, इस तरह की सिटीज़, और वहाँ से भी बहुत बड़ी ग्रोथ पोटेंशियल बनता है, क्योंकि टीयर वन और टीयर टू सिटीज़ काफ़ी हद तक बहुत पोटेंशियल रखती है ग्रोथ का। और उनके उन, क्योंकि देखो अब जिस जिस तरीके से कोरोना के बाद क्या हो गया, बहुत सारी चीज़ें जो घर से लोग करने लग गए हैं, तो जिसका मान लो कि घर जो मुंबई में रहता था वो यहाँ पर जयपुर शिफ्ट हो गया, और अगर वो जयपुर शिफ्ट होने के बाद अगर उसको चाहिए तो फैसिलिटी तो उसी तरह चाहिए, क्योंकि पैसा तो उतना ही मिल रहा है, तो वो चाहते हैं कि यार वहाँ पर भी अगर मेरे को उसी तरह की फैसिलिटी, उसी तरह का घर मिल जाए जयपुर में, तो जयपुर में चीज़ें सस्ती है और घर वैसा का वैसा मिल जाएगा। तो टीयर टू सिटी में काफ़ी पोटेंशियल है, और वो दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस के बाद मेरे को लगता है कि काफ़ी ग्रोथ आएगी अगर इसी तरह का वर्क फ्रॉम होम कल्चर अगर सस्टेन रहता है तो। रियल एस्टेट सेक्टर की बात करें तो एस्टिमेशन तो मैंने आपको बता ही दिया, दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में छः से सात परसेंट जीडीपी का कंट्रीब्यूशन था, जो अब बढ़ते हैं माना जा रहा है कि तेरह चौदह परसेंट तक हो सकता है। But real estate overall market की बात करें तो यहाँ पर जो सेल्स वॉल्यूम है, अगर वॉल्यूम नंबर ऑफ वॉल्यूम्स की बात करें तो यहाँ पर डिक्लाइन हुआ है। वहीं अगर हम बात करते हैं सबसे पहले टॉप एट सिटीज़ की तो वहाँ पे थर्टी सेवन परसेंट डिक्लाइन देखने को मिला है करंट ईयर फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में, और one lakh fifty four thousand four hundred thirty four units बिके हैं। अहमदाबाद में यहाँ पर सबसे ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिला sixty one percent year on year basis, Bangalore में फिफ्टी वन परसेंट और न्यू लॉन्चेज हैं वो लगातार यहाँ पर थर्टी फोर परसेंट तक गिर चुके हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ऐसा आपको लगेगा, बट अगर हम ओवरऑल इंडस्ट्री वाइड देखें तो यहाँ पर जो है वो धीरे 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 वापस एक मोमेंट बन रहा है, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में दो दो क्वार्टर में तो कुछ काम ही नहीं हुआ है। फिर भी होने के बावजूद जो अगर हम क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर को एनालाइज करते हैं तो quarter three quarter four is analysing, जब मैंने एनालाइज किया तो उसमें डबल और ट्रिपल ग्रोथ है। तो आप देख सकते हैं कि ग्रोथ तो बन रही है, साथ ही साथ आप देखेंगे लगातार चीज़ें भी स्मूथ होती जा रही है। जैसे अगर हम बात करते हैं मुंबई की, मुंबई में स्टैम्प ड्यूटी कम हुई, उसके चलते यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत बेनिफिट मिला लग्जरी सेगमेंट में, जहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े लग्जरी सेगमेंट में लोगों ने पैसा लगाया है और पैसा खरीदा है, रियल एस्टेट खरीदा है। उसी तरह अगर हम बात करते हैं कंपनी के कुछ और मैट्रिक्स की, तो सबसे पहले आ जाते हैं एमएमआर रीजन में कंपनी का काम है, जिसमें सेल्स अगर हम एमएमआर की बात करें तो twenty percent year on year decline देखने को मिला, वहीं लॉन्चेज में थर्टी सेवन परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला। तो एक चीज़ जो इस पूरे सेक्टर में फोकस करनी चाहिए जो है लॉन्चेज, लॉन्चेज कितने हो रहे हैं और सेल कितनी हो रही है। लॉन्चेज टू सेल्स रेशो भी यहाँ पर आप निकाल सकते हैं। जो रियल एस्टेट अगर आपको सेक्टर को एनालाइज करना है तो लॉन्चेज टू सेल्स रेशो में भी कहीं ना कहीं है कि इसका मतलब यह है कि हमारी जो लॉन्च हो रही है वो कम है जबकि सेल्स हमारी ज़्यादा है। अगर ऐसा होगा तो जो इंडस्ट्री है, अगर आपको ग्रोथ करानी है तो आपके पास लॉन्चेज ज़्यादा होने चाहिए और सेल्स भी ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब ये करीबन करीबन वन के लमसम होना चाहिए। बट अगर ये वन से कम है तो यहाँ पर है जो थोड़ी सी थोड़ी सी सेटबैक देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर आपके पास लॉन्चेज नहीं हुए तो आप बेचोगे किसको, अगर डिमांड भी आई तो। तो यहाँ पर ओवरऑल इंडस्ट्री लेवल पे ये चीज़ें चल रही है, बट ये लगता है कि इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि अब की बार जो इन्फॉर्मेशन एसिमेट्रिक तरीके से बटरी हुई है और हर आदमी के पास कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन है, तो उसके चलते क्या होगा ना कि पिछले बार जैसी ग्रोथ आई वैसी ग्रोथ नहीं आएगी, बट यहाँ पे ग्रोथ आएगी वो डिसप्रोपोर्शनेटली और लंबे टाइम के लिए आएगी, और उसके चलते यहाँ पर जो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ है, इस तरह की कंपनियाँ हैं, उसको काफ़ी फ़ायदा होगा। इसी तरह बेंगलोर में भी हुआ है, पुणे में भी हुआ है। हर अगर हम ऑफलाइन मार्केट ऑफिस मार्केट की बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी तगड़ी ग्रोथ है। रीट हो गया, रीट हो गया, बजट हो गया, बजट भी काफ़ी बेनिफिशियल था। Rental housing for migrant workers, interest deduction benefit भी अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए दिया है। अफोर्डेबल हाउसिंग में भी काफ़ी बड़ा यहाँ पर कंपनी, तो धीरे धीरे जो रियल एस्टेट है मार्केट को डेवलप करने की बातें चल रही है, बजट में कंपनी इनका फोकस है, सरकार का भी फोकस है, साथ ही साथ कंपनीज भी यहाँ पर लगातार इस तरीके की जो कंपनीज होती है ना, जो हाउसिंग डिमांड और उनको फुलफिल भी कर रही है, एक साथ ही साथ एक अफोर्डेबल हाउसिंग और लगातार एक अच्छी क्वालिटी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो कंपनी प्रोवाइड करा रही है एक एट अ रीजनेबल प्राइस। तो वहाँ से कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता है ओवरऑल कंपनी लेवल पे भी और ओवरऑल इंडस्ट्री लेवल पे। अभी सानपाड़ा में इन्होंने एक नई प्रॉपर्टी खरीदी है, तो सानपाड़ा जो कि मुंबई का एक रीजन है, वहाँ पर इन्होंने एक नई प्रॉपर्टी खरीदी है, तो वहाँ से भी चीज़ें निकल के आ रही है जो ग्रोथ करती हुई नज़र आती है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें दी हुई है, अगर आपको ये पढ़ना है तो आप उसमें पढ़ सकते हैं। बट अगर मैं आपको बताऊँ कि कंपनी ने धीरे धीरे अपने जो इबिटा मार्जिन है और उनमें सब में अभी अगर हम क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर को केवल एनालाइज करें तो काफ़ी ग्रोथ है, बट अगर हम ओवरऑल ईयर लेवल पे बात करते हैं तो यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिलता है। तो आपको एक चीज़ तो ये ध्यान रखनी है और दूसरी चीज़ है कि वन वन टाइम चेंज और प्रोविजन भी यहाँ पे दिए हुए हैं, जो कि जिसके कारण यहाँ पे जो नेगेटिव इंपैक्ट थोड़ा सा देखने को मिलता है नेट प्रॉफिट मार्जिन में, रिटर्न ऑन नेटवर्थ में भी, नेट डेट रेशो में भी। तो ओवरऑल ये चीज़ है जिसके कारण यहाँ पर इम्पैक्ट आ रहा है, तो इसके कारण कुछ भी गलत नहीं, इसको गलत ना समझें। आउटलुक इज़ द आउटलुक अगर हमारी बात करें, अगर as a beat the street अगर हम बात करें तो outlook is very positive for the एक अच्छा बेस बन चुका है पूरे रियल एस्टेट इंडस्ट्री की। मैंने बहुत सारी कंपनीज हम आने वाले समय में लेकर आने वाले रियल एस्टेट की। तो सबसे पहले गोदरेज प्रॉपर्टी से हमने स्टार्ट किया है और Godrej property is a pioneer in the real estate और उनका जो मैनेजमेंट है वो कितना तगड़ा है ना यार। अगर आपको सात परसेंट पे ब्याज पे अगर पैसा मिल रहा है तो आप सोच सकते हैं कि uh, इस पूरे uh, आप देख सकते हैं कि जो लोगों को होम लोन पे नहीं मिल रहा है उससे सस्ता आपको ब्याज मिल, सस्ते पे आपको पैसा मिल रहा है। तो यहाँ पे काफ़ी डेवलपमेंट का पोटेंशियल है। और अब डायरेक्टर्स रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो डायरेक्टर्स रिपोर्ट में भी यहाँ पे कहीं ना कहीं कंपनी ने बताया है कि किस तरीके से उन्होंने ग्रोथ की है। बट मेरा फोकस रहेगा कि कंपनी के फाइनेंशियल आपको दिखाया जाए। अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करें ओवर द ईयर्स तो आप देख सकते हैं कितना ग्रोइंग पूरा सेक्टर रहा है। Even after the you know the real estate में जब यहाँ पर गिरावट भी थी तब भी यहाँ पर सेक्टर अगर हम एज ए कंपनी बात करते हैं तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं दो हज़ार सोलह सत्रह में गिरावट देखने को मिलती, फिर सत्रह अठारह में देखने को मिलती, बट वापस मार्च उन्नीस में रिकवरी, मार्च ट्वेंटी में भी अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिलती, बट मार्च ट्वेंटी वन में बुकिंग बहुत हुई है, सेलिंग इतनी नहीं हुई है। तो आपको ये देखना होगा कि सेल्स इतनी नहीं हुई है। तो ओवर द ईयर्स अब जो सेल्स अब आपने बुकिंग करी है उसकी सेल्स आगे आने वाले क्वार्टर्स और आने वाले सालों में होगी, तो वहाँ से एक बहुत अच्छा पोटेंशियल और जो बैलेंस शीट है वो वापस से स्ट्रॉन्ग होती हुई नजर आएगी जो अभी नेगेटिव हो चुकी है। अगर हम बात करते हैं कंपनी की बोरिंग की तो बोरिंग भी बढ़ी है और साथ ही साथ कंपनी ने कैपिटल भी बढ़ाया है। तो कंपनी का जो कैपिटल है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं बढ़ाया है, क्यू आई पी यहाँ पे कंपनी ने इशू किया था और साथ ही साथ कंपनी ने अपनी जो बोरोइंग्स है वो भी यहाँ पर बढ़ाई है। बट कंपनी के जो इन्वेस्टमेंट है वो भी यहाँ पर लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो इसमें ज़्यादा चिंता का विषय नहीं है। और बोरोइंग्स कंपनी की जो है काफ़ी सस्ती है, तो वहाँ पे भी काफ़ी बड़ा ग्रोथ पोटेंशियल बनता है, क्योंकि यार अगर आपकी बोरोइंग सस्ती होगी तो आपको सही टाइम पे आ, सही पैसा लगा मिल जाएगा और अच्छे रेट पे मिलेगा, तो आप अच्छा ग्रोथ कर सकते हैं। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आप देख सकते हैं लगातार कंपनी फोकस कर रही है और अपना मार्केट शेयर बड़ा करने की कोशिश कर रही है। आ, लगातार कंपनी का जो अगर हम बात करते हैं आ, जो इन्वेंट्री डेज़ हैं वो आप पिछले साल के कंपैरिजन में आप देख सकते हैं कि गिरते हुए नजर आए। कंपनी के जो पेबल डेज़ हैं वो यहाँ पर थोड़े बड़े हैं और साथ ही साथ डेटर डेज़ हैं वो बड़े हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंसर्न का विषय है, डेटर, इन्वेंट्री और पेबल। तो ये जो चीज़ें हैं, जो कैश कन्वर्जन साइकिल है वो यहाँ पर पिछले साल के कंपेरिजन में तो कम हुआ है और काफ़ी सिग्निफिकेंटली कम हुआ है, बट इसमें यहाँ पर और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक अगर हम बात करें तो यहाँ पर लगातार थोड़ी थोड़ी सेलिंग देखने को मिल रही है प्रमोटर की तरफ से।
एक चीज़ तो ये पॉइंट आउट आपको जो रिस्क है वो मैं बता रहा हूँ। एक दूसरी रिस्क है ये कंपनी का जो डायरेक्ट प्रमोटर सेल ऑफ, ये जो थोड़ा सा कंसर्न का विषय है। बट आप देखेंगे एफ आई आई लगातार खरीदे जा रहे हैं और एफ आई आई को पोटेंशियली आई थिंक यहाँ पर लगता है कि real, Indian real estate sector में यहाँ पे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा बूम आने वाला है या आ सकता है। वहीं डी आई एस की बात करें तो डी आई एस ने भी ग्रोथ दिखाई है और पब्लिक की जो शेयर होल्डिंग है वो थोड़ी थोड़ी कम हुई है, तो उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो एफ आई आई डी आई एस की बात करें तो यहाँ पर लगातार एक बहुत बड़ा चंक कंपनी के F I I D I ने खरीदा है, तो यहाँ पे बहुत बड़ी ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। अब आ जाते हैं कंपनी के, ये आपके सामने वीकली चार्ट है गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड का। और एक जो कंपनी ने जब हमारा कोरोना चल रहा था तब आप देख सकते हैं एक बढ़िया बेस बनाया था यहाँ पर, जो कि पाँच सौ रुपये करीब था, जो पहले पुराना बेस था कंपनी का वही मेंटेन किया। और उससे बाद से आप देख सकते हैं एक बहुत ही बढ़िया रैली आई और करीबन स्टॉक वहाँ से थ्री एक्स हो चुका है। तो एक साल में कंपनी ने थ्री एक्स रिटर्न दिया है। ओवरऑल सत्रह सौ रुपये के लेवल को एक सत्रह सौ रुपये का हाई टच कर चुका है। बट यहाँ से आप देखेंगे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट वापस से बन रहा है और ये जो सपोर्ट है ये जब तक शेयर चौदह सौ रुपये के ऊपर रहेगा और वहाँ से अभी एक रीबाउंस मारा है। अगर आप एक दो शेयर एक दो दिन की ट्रेडिंग देखते हैं तो अगर हम शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर की बात करें तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर के लिए यहाँ पर जो टारगेट वन बनता है वो यहाँ पर करीबन करीबन बनता है चौदह सौ पैंसठ रुपये अभी चल रहा है। और यहाँ से जो टारगेट बनता है वो है करीबन फिफ्टीन फिफ्टी रुपीज़ का for short term investor. Target two will be the sixteen hundred. Sixteen hundred ज़्यादा टारगेट नहीं दे रहा हूँ। एक एक मोमेंटम अगर इन्वेस्टिंग की अगर हम बात करें तो वहाँ पर ये टारगेट बन सकते हैं। अगर आपको स्टॉप लॉस रखना है तो करीबन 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 आपको तेरह सौ रुपये से चौदह सौ रुपये तक के बीच में एक आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं अगर आप एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो। और ये वीडियो पूरी एजुकेशन पर्पज़ के लिए, इससे आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से हमेशा पूछ लें, वो नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में भी डाला हुआ है, तो उसके लिए हम वापस बता रहा हूँ मैं। आई एम सो सॉरी बीच में आपके बोलना पड़ा। और लॉन्ग टर्म टारगेट की बात करें, क्योंकि मेरे को काफ़ी पोटेंशियल लगता है रियल एस्टेट में अगर किसी कंपनी में आपको पैसा लगाना है तो गोदरेज प्रॉपर्टी क्योंकि एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। दूसरी चीज़ है जो कंपनी के फंडामेंटल्स है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो मेरे हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन है। रिस्क आप हमेशा देखें, जो मैंने आपको बताई भी है वीडियो में, तो रिस्क अगर हम देखते हैं लॉन्ग टर्म टारगेट के हिसाब से मेरे को फिर भी यहाँ पे पोटेंशियल लगता है हज़ार रुपये का यहाँ पर गेन हो सकता है, पच्चीस सौ रुपये तक के टारगेट्स हो सकते हैं for longer term. It can came in one year to two year. उसके बाद हमारे को देखना होगा कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे आते हैं, तो हम अभी ट्वेंटी परसेंट एलोकेशन कर सकते हैं करंट प्राइस पे, और उसके बाद हम जो एलोकेशन हो गए वो हम करेंगे क्यू क्यू टू के रिजल्ट्स देख के कि क्यू टू में रिजल्ट्स कैसा आता है और क्यू थ्री में रिजल्ट्स कैसा आता है, कंपनी ने कंपनी आगे आने वाले टाइम में ग्रोथ दिखाती है या नहीं दिखाती है। तो ये सारी चीज़ें देखनी होगी कंपनी के, थोड़ा सा और आपको एनालाइज करना पड़ेगा, तो वो आपका होमवर्क है। एनुअल रिपोर्ट को और आप ढंग से पढ़ सकते हैं और साथ साथ कॉन कॉल जरूर पढ़ें, क्योंकि कॉन कॉल का टाइम नहीं था, वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है, इक्कीस बाईस मिनट की अभी वीडियो हो चुकी है। तो thank you so much, video आपको पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ लोगों के साथ शेयर करें यार, इतना एफर्ट्स करते हैं हम, बीस मिनट पच्चीस मिनट वीडियो बनाते हैं, बट आपको पूरा होराइजन मिल जाता है सारी वीडियो में। तो कमेंट करके बताएं, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करें ज़रूर कि वीडियो कैसी लगी। थैंक यू सो मच. बाकी जो प्यार देते हो आप वो हमेशा उसी तरह देते रहें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much.